आज चिंदवाड़ा में पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान और सीम कमलनाथ आमने सामने होंगे दोनों ही चिंदवाड़ा में तावर तोड जन सभाओं को संभोधित करेंगे आईए जानते हैं क्या है यी पूरा मामला मैं सजुर्ण है हमारे रिपोर्टर संदीप मीरा तोड रेली और सभाय कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान भी बीजेपी प्रत्यश्चों के समर्थन में लगातार आक्रमक रेलिया कर रहे हैं इसी करह में आज सि एम कमलनाथ चछिंदवाड़ा में तावर्तोर चार जंसभाव को संभोधित करने वाले वहीं पूर्व सिवरासिंग चुहान भी दो आमसभाव को संभोधित करेंगे में बताना चाहूं कि CM कमलनाथ सबसे पेले उमरहार में एक आम सभा को संबोधित करेंगे उसके बाद में परासिया फिर दमुआ और फिर उसके बाद में जमाई में एक आम सभा को संबोधित करेंगे और यहाँ पर वो अपने पक्ष में और उनके बेटे नकुलनाथ के पक्ष में वोट मांगते ह वह नजर आएंगे दूसरी तरफ आगर बात की जाए मद्द प्रदेश के जननेता और लोगप्रे नेता की बात की जाए मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान की तो वो खुद यहां पर सीम कमलनात के गड़ में सेंध लगाने के लिए चिंदवाडा के जुननार देव में जनसवा को संभोधित करेंगे और उसके बास सिंगोरी के अमरवाडा में भी बड़ी आम सभा को संभोधित करेंगे इस दोरान पूर्व सीम सिवराज की कोशिस होगी कि वो यहां पर नत्थन शहा के समर्थन में वोट मांगे और सीम कमलनात के गड़ में सेंध मारी करने मे कामियाब हो कि विधान सभा चुनाओं के बाद लोक सभा चुनाओं में कहीं न कहीं न कहीं शिवराज सिंग चोहान की नदर चिंदवाड़ा में हैं और क्योंकि इस बार चिंदवाड़ा में सीम कमलनाथ की बजाए उनके बेटे नकुलनाथ लोक सभा चुनाओं लड़ रहे लिहाजा इस बार बीजेपी की कोशिश होगी कि पूरी तरीके से यहाँ पर सेंद मारी की जाए और कॉंग्रेस के गड़ को धुस्त करते हो यहाँ पर भाजपा का जंडा बुलंद किया जाए फिलाल देखना होगा कि किस तरीके से यह सभाय चलती है लेकिन छिंदवाडा मे आज पूरे प्रदेश की नजरे ठीकी हुई है क्योंकि एक तरफ सीम कमलनाथ और दूसरी तरह मद्द प्रदेश के पूरु मुक्क मंत्री शिवराज सिंग चोहान यहाँ पर आमना सामना बहराल देखना दिलचस्प होगा कि कि किस तरीके से शिवराज सिंग चोहान और सी है